नमस्ते दोस्तों, मैं हूं Satish Kumar and welcome back to the Roaring News. दोस्तों, आज के Automobile News में मैं आपको best two in one car tyre inflator plus vacuum cleaner को रिव्यू करके दिखाने वाला हूं। दोस्तों, मैं तो हमेशा पहाड़ों में, जंगलों में घूमता रहता हूं, मेरा काम ही घूमना है। मैं मेरे car को ही थार की तरह इस्तेमाल करता हूं। कहने का मतलब है कि मेरा गाड़ी हमेशा ऑफ रोडिंग में ज़्यादा रहती है, इसलिए कभी भी टायर में एयर प्रेशर कम हो जाती है। मैं ऐसे जगहों में गया होता हूँ ना, उधर आसपास 50 किलोमीटर में किधर भी पंचर शॉप नहीं रहता है, इसलिए ऐसे इमरजेंसी सिचुएशन में car के टायर में हवा भरने के लिए मैं मेरे साथ हमेशा इस car inflator plus vacuum cleaner को लेके घूमता हूँ। इसे आप आसान भाषा में Air Compressor भी बोल सकते हैं। चलिए इसे ओपन करके देखेंगे। दोस्तों, मैं इसे Maruti Suzuki genuine accessory showroom से परचेस किया हूँ। आप इधर Maruti suzuki का ब्रांडिंग भी देख सकते हो बॉक्स के ऊपर, और इसका एक्चुअल प्राइस है कि थ्री थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़, लेकिन इस शोरूम में मेरा दोस्त काम करता है, उन्होंने मुझे इसे सिर्फ साढ़े दो हज़ार में दिया है। किसी को मत बताओ। इस बॉक्स के अंदर आपको आपका car tyre inflator plus vacuum cleaner इस तरह से एक प्लास्टिक कवर में पैक होके मिलता है, और यूज़र मैनुअल भी आता है इसके साथ। ये है आपका Vacuum Cleaner का सक्शन पाइप, और ये है Vacuum Cleaner का नोज़ल। और इसके साथ आप बाइक को हवा भरना चाहते हैं तो, वॉलीबॉल को हवा भरना चाहते हैं तो उसके लिए भी अलग-अलग नोज़ल्स है। इतना ही आता है इस बॉक्स में और कुछ नहीं आता है। अब मैं आपको सबसे पहले इस air compressor plus vacuum cleaner को ओपन करके दिखाता हूँ। दोस्तों, मैं आपके साथ और एक राज को शेयर करना चाहता हूँ। इस Air Compressor को मैं पिछले छः महीने से इस्तेमाल कर रहा हूँ। पहले इस्तेमाल किया हूँ, विश्वास आया है, इसलिए इसके बारे में आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। मेरा गाड़ी स्विफ्ट है और ये Air Compressor Suzuki के सारे गाड़ियों के लिए इस्तेमाल करने के लिए आता है। Maruti suzuki का किसी भी गाड़ी आपके पास है तो आप बिंदास आंख बंद करके इस Air Compressor को परचेस कर सकते हैं। इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, चेकआउट कीजिए। इसके साथ लंबा वायर भी आता है, आप चारों टायर को आराम से हवा भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। ये है इसका स्विच बटन, ये टू इन वन इंस्ट्रूमेंट है, मतलब एक तरफ ये tyre inflator की तरह काम करता है, मतलब Air Compressor की तरह काम करता है, और दूसरी तरह Vacuum Cleaner की तरह काम करता है। जिधर एयर लिखा हुआ है ना, आप उधर इस बटन को, अ, स्विच करते हैं तो ये हवा भरना चालू होता है। इसके लिए कनेक्ट करना पड़ता है आपका car चार्जर में, ये ऐसा ये ऑपरेट होगा। और दूसरी तरफ वीसी लिखा है ना, इसका मतलब है Vacuum Cleaner. उसके तरफ आप इस स्विच को स्विच करते हैं तो Vacuum Cleaner की तरह ये काम करता है। ये 2-in-1 इंस्ट्रूमेंट है। ये दूसरा बटन एलईडी लाइट का है। यदि आप नाइट में इसे इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको लाइट चाहिए ना, इसके लिए ये है। और इधर है आपका एलईडी लाइट। ये है Vacuum Cleaner का नोज़ल और इसके अंदर है डस्ट कंटेनर। और इधर आपको डिजिटल प्रेशर गेज मिलता है, मतलब आपके car के टायर में कितना हवा भर रहे हैं ना, इसके बारे में रीडिंग्स इधर आपको पता चलता है। Tyre inflator का नोज़ल इस तरह से आता है, इसे ही हम car के टायर के साथ प्लग इन करते हैं और हवा भरते हैं। इस 2-in-1 car tyre inflator plus vacuum cleaner को किस तरह से इस्तेमाल करना है मैं अब आपको प्रैक्टिकली दिखाता हूँ, चलिए। इसे इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले आपको इसे पावर के साथ कनेक्ट करना पड़ेगा। पावर किधर रहता है आपका गाड़ी में, आई होप आपको पता होगा। आपका चार्जिंग पॉइंट रहता है ना, उधर आपका पावर सोर्स होता है। मतलब इस स्विच को आपके चार्जिंग पॉइंट में डालते ही इधर इसमें पावर आ जाता है। आप इधर देख सकते हैं, अब इधर रीडिंग है। इस डिजिटल गेज मीटर में आपको अब रीडिंग पता चल रहा है, अब जीरो जीरो है, क्योंकि इस नोज़ल प्लग को हमने टायर के साथ कनेक्ट नहीं किया है, इसलिए इधर अब tyre pressure जीरो दिखा रहा है। जब हम इसे टायर के साथ कनेक्ट करते हैं ना, तब आपको टायर का प्रेशर कितना है वो एक्चुअली पता चलता है। सबसे पहले मैं आपको Vacuum Cleaner को कैसे इस्तेमाल करना है इसे दिखाता हूँ। इस स्विच बटन में यदि आप इसे वीसी की तरफ स्विच करते हैं तो Vacuum Cleaner शुरू हो जाता है। इस तरह से गाड़ी के अंदर जो भी डस्ट होता है उसे क्लीन करने के लिए आप इस Vacuum Cleaner का इस्तेमाल कर सकते हो। यदि आपको छोटे-छोटे प्लेसेस में क्लीन करना है तो आप इस नोज़ल का इस्तेमाल कर सकते हो। इस तरह से नोज़ल का इस्तेमाल करके इकट्ठे जगह पर भी आप क्लीन कर सकते हो। यदि आपको और भी पाइप का ज़रूरत है तो इसके आगे आप इसको भी बिठा सकते हो। इस तरह से आप इसे बैठा के इस तरह से लंबा पाइप करके भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। अब मैं आपको इसका इस्तेमाल करके टायर में कैसे हवा भरना है इसे दिखाता हूँ। दोस्तों, यदि आपका बैटरी अच्छा है तो आप इसे डायरेक्टली ऐसे ही यूज़ कर सकते हैं। यदि आपके टायर में हवा बहुत कम है तो गाड़ी को ऐसे रोक के कभी भी इसका इस्तेमाल मत कीजिए। टायर में हवा भरने से पहले आपके गाड़ी को स्टार्ट कीजिए। यदि आप गाड़ी को बंद कंडीशन में रख के इसका इस्तेमाल बहुत समय तक करते हैं तो आपका गाड़ी का बैटरी पूरा डिस्चार्ज हो सकता है। यदि बैटरी एक बार पूरा डिस्चार्ज हो गया तो फिर से आपको इसे स्टार्ट करने के लिए जंप स्टार्ट करना पड़ेगा। मतलब दूसरे मैकेनिक को बुला के, दूसरे बैटरी को ला के फिर इस गाड़ी को ऐसे स्टार्ट करना पड़ेगा, नहीं तो धक्का मार के स्टार्ट करना पड़ेगा। इसलिए मैं आपको ये रिकमेंड करता हूँ कि गाड़ी को ऑन कीजिए, फिर टायर में हवा को फिलअप कीजिए।
बहुत सारे लोगों को ये कंफ्यूजन रहता है कि मेरे गाड़ी के टायर में कितना हवा भरना चाहिए। इसके लिए सबसे आसान तरीका है दोस्तों, ड्राइवर सीट के साइड में कंपनी की तरफ से एक इंफॉर्मेशन दिया होता है tyre pressure के बारे में। इसको रिपेयर करके आप अपने गाड़ी के टायर में हवा भरवा सकते हैं। फ्रंट टायर को कितना रखना है, बैक टायर को कितना रखना है, सब इन्फॉर्मेशन इधर रहता है, आप इसे रिपेयर कर सकते हो। सबसे पहले हम फ्रंट टायर में कितना हवा है इसे चेक करेंगे और जितना कम है ना उसे फिलअप करेंगे। कैप को निकाल के मैंने साइड रखा। इसके बाद इस इस नोजल को इसके साथ कनेक्ट करना है। कनेक्ट करने के बाद आपको डिजिटल प्रेशर गेज में आपके टायर में कितना हवा है ना ऑलरेडी वो दिखाता है। मैं मेरे गाड़ी के टायर में हमेशा 35 ही एयर रखता हूँ और इसमें ऑलरेडी 35 है, मतलब ये सही है, इसलिए इसमें हम ज़्यादा हवा नहीं चढ़ाएंगे। यदि इधर ज़्यादा हवा हुआ है तो इसे आप कम भी कर सकते हैं इसका इस्तेमाल करके। इस तरह से आप इसको हवा कम भी कर सकते हैं। मैं थोड़ा कम करके ही आपको दिखाऊंगा। कम करने के बाद इधर आप डिजिटल प्रेशर गेज में देख सकते हैं चार पी एस आई हवा कम हुआ है। पहले ये 35 था, अब ये 31.5 है। इसको हवा भरना है तो सिंपल है, इस स्विच बटन में इसको एयर की तरह स्विच कीजिए, हवा भरना शुरू हो जाएगा। ओके दोस्तों, आप इधर देख सकते हैं इस डिजिटल गेज में 35 पी एस आई हवा अब इसमें फिलअप हो चुकी है। ये मेरे car के टायर के लिए सही है। इस तरह से आप बाकी टायर्स में भी हवा भर सकते हैं। इसके साथ बड़ा लंबा वायर आता है, इसलिए कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप आसानी से चारों टायर्स में इस Air Compressor का इस्तेमाल करके हवा भर सकते हैं। मेरा कहना यह है कि पहले टायर में हवा कितना है वो चेक करो, आपका गाड़ी के टायर के लिए कितना हवा भरना चाहिए इसे जान लो, फिर इसमें हवा भर लो। और, और एक प्रिकॉशन है कि इसको ऑन रख के किधर भी फ़ोन पे बातें करते मत जाइए। मतलब आप इसको टायर के साथ कनेक्ट करके इसे चालू करके ऐसे ही फ़ोन पे बातें करते 15 मिनट 20 मिनट गया तो आपका गाड़ी का टायर फट भी सकता है। इसलिए ध्यान से कंसंट्रेशन के साथ इसमें हवा को फिलअप कीजिए। दोस्तों, ये है Maruti Suzuki की तरफ से आने वाला two in one best car tyre inflator plus vacuum cleaner का एक कंप्लीट review. I hope आपको ये review अच्छा लगा है। दोस्तों, आप भी अपने गाड़ी के टायर में हमेशा सही एयर प्रेशर को रखो, ज़्यादा भी मत रखो, कम भी मत रखो। आप इम्बैलेंस तरीके से अपने गाड़ी के टायर में हवा रखते हैं तो टायर जल्दी झीज हो जाते हैं, वेयर एंड टेयर ज़्यादा होता है और टायर का ड्यूरेबिलिटी इतना ज़्यादा समय तक नहीं आता है। इसलिए हमेशा गाड़ी के टायर में सही एयर प्रेशर को रखो। और इमरजेंसी कभी भी आ सकती है और किसी जगह पे भी आ सकती है और किसी भी तरह से आ सकती है। इसलिए हमेशा इस तरह का एक अच्छा Air Compressor को अपने गाड़ी में कैरी कीजिए। यदि आप इसे परचेस करना चाहते हैं तो लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, चेकआउट कीजिए और इस वीडियो को अपने सारे car फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you so much, फिर मिलेंगे।